दोस्तों, आप सबका स्वागत है। दुनिया की नई खोज की बहुत सी जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। क्लिक कर देना बेल पर नई खबरों के लिए। साक्षी मलिक एक भारतीय फ्री स्टाइल रेसलर है। 2016 के रियो ओलंपिक्स में साक्षी में अट्ठावन किलो की वज़न कैटेगरी में ब्रोंज मेडल जीता है और इसके साथ ही ओलंपिक्स में ब्रोंज मेडल जीतने वाली पहली महिला रेसलर बनी और साथ ही देश की तरफ़ से ओलंपिक्स में मेडल जीतने वाली चौथी महिला बनी। इससे पहले 2014 में महिला नई ग्लासगो के कॉमनवेल्थ खेलों में भी सिल्वर और 2015 में दोहा की एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में ब्रोंज मेडल जीता था। साक्षी मलिक फ़िलहाल भारतीय रेलवे के दिल्ली डिवीज़न के उत्तरी रेलवे जोन में कमर्शियल डिपार्टमेंट में कार्यरत है। रियो ओलंपिक्स में ब्रोंज मेडल जीतने के बाद उनका प्रमोशन कर उन्हें ऑफिसर रैंक का अधिकारी घोषित किया गया था। रोहतक के महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी से उन्होंने शारीरिक शिक्षा प्राप्त की थी। रियो ओलंपिक में पदक जीतने वाली भारतीय महिला पहलवान साक्षी मलिक ने एशियाई चैंपियनशिप के फाइनल में जगह बना ली है। फाइनल में पहुँचने से साक्षी का कम से कम रजत पदक तो पक्का हो गया है। साक्षी गोल्ड मेडल से बस एक कदम ही दूर है। देशवासियों को अब साक्षी से स्वर्ण पदक की उम्मीद है। साक्षी का फाइनल में मुकाबला ओलंपिक की स्वर्ण पदक विजेता जापानी पहलवान रिसाको कावाई से होगा। साक्षी मलिक शादी के बाद कुछ दिनों प्रैक्टिस नहीं कर पाई थी, जिसके कारण उनका वज़न 60 किलो हो गया था। साक्षी ने इस प्रतियोगिता के लिए इसी भार वर्ग में ट्रायल दिया था और उनका सिलेक्शन भी इसी भार वर्ग के लिए किया गया था। साक्षी एशियन चैंपियनशिप में 60 किलो वर्ग में भारत की ओर से लड़ रही हैं और इस वर्ग में पहली बार खेलते हुए ही उन्होंने सफलता हासिल कर ली। साक्षी का फाइनल मुकाबला जापान की काओरी इचों से है, जो 60 किलोग्राम वर्ग में दुनिया की नंबर एक खिलाड़ी हैं। क्या इसके बारे में आपकी कोई टिप्पणी या राय है तो ऑडियो कमेंट पर क्लिक कर दीजिए। अपनी बहुमूल्य राय।